नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ कीर्ति और मेरे चैनल aaochalein में आप सभी का स्वागत है। तो आज की पुस्तक है दृष्टिकोण, जिसके लेखक हैं जेफ किलर। तो इसका हिंदी में अनुवाद सुनिए, audio book in hindi. सफलता की शुरुआत होती है मस्तिष्क में। सफलता एक सोच है। अगर आप ज़िंदगी में सफल होना चाहते हैं तो इस तरह से सोचना शुरू कीजिए जैसे कि सफलता आपको मिल चुकी है। तो शुरू करते हैं इस पुस्तक का चैप्टर नंबर वन। टॉपिक है सकारात्मक दृष्टिकोण। दोपहर एक बजे की बात है। सारा को भूख लगी थी। कुछ घंटे काम करने के बाद उसने सोचा कि बगल की कॉफ़ी शॉप पर चलकर कुछ खाते हैं। कुछ ही देर बाद सैम भी वहाँ आ गया। वह भी दोपहर का लंच करने आया था। सैम की टेबल सारा से कुछ ही दूरी पर थी। एक ही बैरे ने दोनों को खाना खिलाया। वहाँ पर बैठे सब लोगों को करीब करीब बराबर ही इंतज़ार करना पड़ा। सबको खूब अच्छा खाना मिला और पेमेंट करने के लिए भी बराबर ही इंतज़ार करना पड़ा। लेकिन देखिए क्या हुआ। सारा अपने चेहरे पर एक मुस्कुराहट लेकर कॉफ़ी शॉप में आई थी। उसके शारीरिक हाव भाव से एक आशावाद झलक रहा था। सारा ने खुशी से खाना खाया, बैरे से खूब अच्छे से बात की और एक नए उत्साह से काम करने के लिए लौट गई। दूसरी तरफ सैम अपनी नाक भौं चढ़ाकर कॉफ़ी शॉप में आया था। उसका हाव भाव कुछ कह रहा था, जैसे मुझसे दूर रहो। वह बैरे पर भी गुस्सा हुआ कि इतनी देर क्यों लगा दी, और उसने खाने की बुराई भी की। सारा और सैम दोनों ने कॉफ़ी शॉप में अलग-अलग क्यों महसूस किया, जबकि दोनों को एक ही तरह से खाना खिलाया गया था। सारा इस दुनिया को सकारात्मक दृष्टिकोण से देखती है और सैम नकारात्मक दृष्टिकोण से। सकारात्मक सोच की परिभाषा। अपनी सोच को एक दिमागी छन्नी की तरह मानिए। कुछ लोग इस दुनिया को आशावादी छन्नी से देखते हैं, गिलास आधा भरा हुआ है। वहीं पर कुछ लोग इसे निराशावादी छन्नी से देखते हैं, गिलास आधा खाली है। चलिए हम आपको उदाहरण से समझाते हैं कि सकारात्मक और नकारात्मक सोच में क्या फ़र्क होता है। जो नकारात्मक सोच वाला व्यक्ति होता है वो कहता है मैं नहीं कर सकता। सकारात्मक सोच वाला व्यक्ति सोचता है मैं कर सकता हूँ। नकारात्मक सोच वाला व्यक्ति समस्या के बारे में सोचता है।
और सकारात्मक सोच वाला व्यक्ति समाधान पर ध्यान केंद्रित करता है। नकारात्मक सोच वाला व्यक्ति दूसरों में कमियाँ देखता है, वहीं सकारात्मक सोच वाला व्यक्ति दूसरों में अच्छाइयाँ देखता है। नकारात्मक सोच वाला व्यक्ति सीमाएँ देखता है और सकारात्मक सोच वाला व्यक्ति संभावनाएँ देखता है। मैं ऐसे बहुत सारे उदाहरण दे सकता हूँ, लेकिन मुझे विश्वास है कि आप मेरा मतलब समझ गए होंगे। जब भी मैं अपने श्रोताओं से सकारात्मक सोच के बारे में बात करता हूँ तो मैं शब्दों की तस्वीर का इस्तेमाल करता हूँ। उससे लोगों को मेरी बात समझने और याद रखने में आसानी होती है। चलिए, अब मैं आपके लिए इस तस्वीर में रंग भरता हूँ। सकारात्मक सोच ही आपके खूबसूरत संसार का द्वार है। हर इंसान एक स्वच्छ मस्तिष्क के साथ पैदा होता है। चलिए थोड़ी सी बात करते हैं कि मैंने क्यों कहा कि आपकी सोच ही आपके संसार का द्वार है। हम सबकी ज़िंदगी सकारात्मक सोच से शुरू होती है, या कह सकते हैं कि हम एक स्वच्छ मस्तिष्क के साथ पैदा होते हैं। आप अपने बच्चों को ही देख लीजिए, वे हमेशा हँसते रहते हैं, वो सूरज की तरह चमकते रहते हैं और हमेशा कुछ नया ढूंढते रहते हैं। उस छोटे बच्चे की सोच देखिए जो अभी चलना सीख रहा है। जब वह ठोकर खाकर गिरता है तो वह क्या करता है? मैं आपको बताऊंगा कि वह क्या नहीं करता है। वह नखरे नहीं दिखाता और कारपेट को दोष नहीं देता। वह अपने माँ बाप पर उंगलियां नहीं उठाता। वह चलना छोड़ नहीं देता, बल्कि वह मुस्कुराता है, उठता है और दोबारा चलने का प्रयास करता है। वह हफ्तों सकारात्मक सोच के साथ गिर गिर कर चलता रहता है, जब तक कि वह ठीक प्रकार से चलना सीख नहीं जाता। उसका मस्तिष्क पूर्णतः सकारात्मक होता है। लेकिन फिर एक समय आता है जब हमारे मस्तिष्क पर धूल जमनी शुरू हो जाती है। हमारे माता पिता और हमारे शिक्षकों की आलोचनाएँ से हमारा मस्तिष्क धूमिल होना शुरू हो जाता है। कुछ योग्य व्यक्तियों द्वारा हमारा मजाक उड़ाए जाने पर हमारा मस्तिष्क कुंठित होना शुरू हो जाता है। कुछ निराशाजनक परिणाम मिलने पर हमारे दिमाग पर नकारात्मकता की परत जमनी शुरू हो जाती है और स्वयं की योग्यता को लेकर हमारे दिमाग में संदेह के बादल छा जाते हैं। अब समस्या ये है कि जब हमारे दिमाग पर नकारात्मकता की सतह जमती जाती है तो ज़्यादातर लोग इसके बारे में कुछ करते ही नहीं।
लोग उसी गंदे दिमाग को लेकर ज़िंदगी भर आगे बढ़ते रहते हैं। अंत में वो अपना उत्साह खो देते हैं, वो निराश और हताश हो जाते हैं। और दुखद बात तो यह है कि वो अपना सपना भुला देते हैं, क्योंकि वे अपने दिमाग की नकारात्मकता को हटाने में असफल रहते हैं। इसी रास्ते पर मैं भी चल रहा था। मेरे दिमाग पर भी धूल जमी थी। मुझे कोई संभावना नहीं दिखाई दे रही थी। मेरा दिमाग नकारात्मक बातों से भरा हुआ था। मस्तिष्क की सफ़ाई कीजिए, लेकिन फिर ईश्वर की कृपा से मैंने जाना कि बस मुझे अपना दिमाग साफ़ करना है। मुझे अपनी सोच बदलनी पड़ेगी, जिससे कि मैं संसार को साफ़ साफ़ देख सकूँ। जब मैंने अपने दिमाग की गंदगी साफ़ की तो मुझे एक नया संसार मिल गया। निराशा और हताशा समाप्त हो गई। मैंने अपने अंदर ज़्यादा विश्वास पाया। कई सालों के बाद ज़िंदगी में पहली बार मुझे विशाल संभावनाएँ दिखाई पड़ी और अब मैं ज़िंदगी में वो काम करने लगा जिसे करना मुझे पसंद था। अब मैं लोगों की सकारात्मक सोच को बेहतर करने में उनकी मदद करता हूँ। क्या अब आप मेरे कहने का मतलब समझ सकते हैं कि आपकी सकारात्मक सोच ही आपके समृद्ध जीवन का द्वार है? उससे भी महत्वपूर्ण यह है कि क्या अब आप सोचना शुरू कर सकते हैं कि आपको किस क्षेत्र में बदलाव की ज़रूरत है? आपकी सोच पर केवल आपका ही नियंत्रण है। अपने दिमाग को स्वस्थ बनाए रखना आप पर ही निर्भर है। मैं आपको प्रोत्साहित कर सकता हूँ, लेकिन अंत में यह काम आपको खुद ही करना पड़ेगा। यह आपका निर्णय होगा। आप चाहे तो अपने दिमाग पर कूड़े का ढेर जमा रहने दें और ज़िंदगी ऐसे ही चलने दें, लेकिन उसके परिणाम भी उसी तरह के होंगे जो आपके लिए अच्छा नहीं होगा। इससे ज़िंदगी में आपको निराशा ही मिलेगी, आप नाखुश रहेंगे। एक दूसरा अच्छा तरीका है, जब आप निर्णय लेते हैं कि अब हम अपने दिमाग को साफ़ करेंगे तो आपको ज़िंदगी में सूरज की नई किरण दिखाई पड़ेगी। आप स्वस्थ और खुश होंगे। आप कुछ महत्वाकांक्षी लक्ष्य बनाएँगे और उस पर विजय पाना भी शुरू कर देंगे। आपके खोए सपने फिर से ज़िंदा हो जाएँगे। क्या अभी भी आपको लगता है कि आपके पास अपनी सोच बदलने की शक्ति नहीं है? आप सोच रहे होंगे कि मेरे लिए यह सब कहना बहुत आसान है। चलिए मान लेते हैं कि हो सकता है कि कुछ बुरी बातें आपके साथ हुई हों तथा अभी भी आप विषम परिस्थितियों से गुजर रहे हों, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि आप अपनी सोच सकारात्मक करने की शक्ति रखते हैं। मैं नहीं कह रहा हूँ कि यह आसान है, लेकिन सच्चाई यही है कि अंतिम निर्णय आपके हाथ में है। मैं आपको एक आदमी के बारे में बताता हूँ।
जो सकारात्मक सोच विषय का अच्छा वक्ता है, उसका नाम है डॉक्टर विक्टर फ्रैंकल। उनकी ज़िंदगी नर्क हो गई थी। उन्होंने न केवल पुनः जीवन पाया, बल्कि उन्होंने लाखों लोगों को प्रेरणा दी। आप देखिए, विक्टर फ्रैंकल ने नाजी डेथ कैंप में धैर्य के साथ कैदी के रूप में सालों बिताए। उस कैंप में उनके माता, पिता, भाई और पत्नी की मृत्यु हो गई। हर रोज फ्रैंकल और दूसरे कैदी भूख, ठंड और क्रूरता के शिकार होते थे। क्या एक इंसान ऐसी परिस्थितियों में अपनी सोच पर नियंत्रण रख सकता है? देखिए, डॉक्टर फ्रैंकल ने अपनी बेस्ट सेलिंग पुस्तक मैन सर्च फॉर मीनिंग में सकारात्मक सोच के महत्व पर कहा है, इंसान से हर चीज़ छीनी जा सकती है, केवल एक चीज़ छोड़कर, वह है सोचने की आज़ादी, जो किसी भी परिस्थिति में उसकी सकारात्मक सोच को निर्धारित करती है। यहाँ तक कि अनिद्रा की स्थिति, अपर्याप्त भोजन और मानसिक तनाव तो यही दर्शाता था कि वे उन परिस्थितियों में कुछ भी गलत कदम उठा सकते थे, परंतु फिर भी उन्होंने अंतिम निर्णय अपने हाथों में ही रखा। अब अगर डॉक्टर फ्रैंकल और अन्य कैदी ऐसे विपरीत परिस्थितियों में भी सकारात्मक सोच बनाए रख सकते हैं तो हम क्यों नहीं? जैसा कि डॉन्स ने कहा था, एक खुश मिजाज इंसान अपनी परिस्थितियों के चलते खुश नहीं रहता, बल्कि वह अपनी सोच की वजह से खुश रहता है। यह एक शक्तिशाली कथन है और यही सच्चाई भी है। सकारात्मक सोच और सफलता। चलिए, अब हम मानते हैं कि आपने अपना दिमाग साफ कर लिया है और एक सकारात्मक सोच विकसित करने की तैयारी भी कर चुके हैं। आप मुस्कुरा रहे हैं। मात्र इतना सब करने से आपको सफलता नहीं मिल जाएगी, क्योंकि सफलता पाने के लिए आपको सकारात्मक सोच के आगे भी कुछ करना होगा। अपनी शक्ति को बढ़ाने और लक्ष्यों को पाने के लिए आपको समय सीमा में बंधे सफलता के उन सिद्धांतों का पालन करना पड़ेगा जिससे लाखों लोगों को सहायता मिली है। इस किताब में मैं एक एक करके सफलता के उन सभी सिद्धांतों को आपको बताऊंगा। आप अपने भय का सामना करना, विषम परिस्थितियों पर विजय पाना, वचनबद्धता की शक्ति को बढ़ाना आदि के बारे में भी सीखेंगे। आपको जानकारी और प्रेरणा मिलेगी कि कैसे इस ज़िंदगी को, सपने को साकार करते हुए जिया जाए।
अभी आपको आश्चर्य हो रहा होगा कि इन सफलता के सिद्धांतों का सकारात्मक सोच के साथ क्या लेना देना है। अगर हम संक्षेप में कहें तो मैं कहूँगा कि सकारात्मक सोच ही सब कुछ होती है। अगर आपकी सोच संकीर्ण है तो सफलता के इन सिद्धांतों का केवल एक छोटा सा हिस्सा ही आपको मिलेगा। परिणाम स्वरूप हो सकता है आपको सफलता मिले ही नहीं। जब आप अपनी सोच की खिड़की को साफ करना सीख जाएंगे तो आपके अंदर प्रकाश आता रहेगा और आप इन सिद्धांतों का उपयोग आपसी संबंधों को मजबूत बनाने तथा अधिक पैसा कमाने में कर पाएंगे। जब आप अपनी सकारात्मक सोच और सफलता के सिद्धांतों में तालमेल करेंगे तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको आगे बढ़ने से रोक नहीं पाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों, अब हम मिलेंगे अपने चैप्टर नंबर टू में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो please like, share and subscribe to my channel और मेरे चैनल पे और भी अच्छे वीडियो देखने के लिए ज़रूर विज़िट करें। मिलते हैं अगले अध्याय में।